नमस्कार, आप देख रहे हैं DNX TV, मैं हूं निशा। देश में कोरोना वायरस महामारी के बचाव के लिए कई उपाय किए जा रहे हैं, परंतु ब्लॉक मालखरौदा क्षेत्र के ग्राम पंचायत पिरदा के वार्ड क्रमांक 4 गली में ग्रामीणों के घरों के गंदा पानी गलियों में लबालब भरा हुआ है, जो महामारी फैलने की आशंका का कारण बन रही है। ब्लॉक मालखरौदा के ग्राम पंचायत पिरदा की गली में कई महीनों से गंदा पानी भरा हुआ है। लगभग 2 फीट पानी भरे होने की वजह से यह बड़े डबरी में तब्दील हो गया है। आलम यह है कि गंदा पानी व कीचड़ ग्रामीणों के घरों में प्रवेश कर रहा है, जो बीमारी का कारण बन सकता है। DNX TV के लिए जांजगीर चांपा से अश्वनी सिंह की रिपोर्ट।
विगत कई महीनों से वार्ड क्रमांक 3 व 4 की गलियों का हाल जस का तस बना हुआ है। आसपास में गंदे पानी की बदबू फैली हुई है। लोगों का रहना मुश्किल हो गया है। पानी गंदा होने की वजह से मच्छरों का पनपना जारी है, जिससे मलेरिया जैसी बीमारी फैलने की आशंका बनी हुई है। ग्राम पिरदा के ग्रामीणों दुर्गावती हरनारायण जायसवाल का कहना है कि गलियों का गंदा पानी आसपास के कई घरों में घुस रहा है। यह ग्रामीणों की परेशानियों का सबब बना हुआ है। बदबूदार पानी में मच्छर पनप रहे हैं। इसकी शिकायत सरपंच और अधिकारियों से की गई है, लेकिन अब तक समस्या जस की तस बनी हुई है। समस्या के हल के लिए शासन से भी गुहार लगाई गई है। ग्राम पंचायत पिरदा के सरपंच नरेंद्र कुमार भारद्वाज का कहना है कि गलियों में भरे पानी की निकासी की जगह नहीं है। पहले पानी की निकासी हो रही थी, लेकिन लोगों के घर बन जाने के कारण निकासी संभव नहीं हो पा रहा है। निराकरण के लिए तहसीलदार मालखरौदा को लिखित शिकायत कर अवगत कराया गया है।
दुर्गावती जायसवाल है, मैं वार्ड क्रमांक 4 में रहता। हमन के घर के सामने में 2 फीट तक के पानी भरे रहिसे, हमन आए जाए में बहुत समस्या होथे। एकदम गंदा पानी, दरवाजा खोल के सांस ले नहीं सकात हवय। बदबू के मारे मच्छर भी, भी बहुत पनपत हे और जनता ला जनता मन ला भी चले में तकलीफ होथे। और यही मेन गली है गांव के, कोई ध्यान नहीं देते। सरपंच मन करा 2-3 बार आवेदन दे डारेन, शिकायत कर डारेन, सरपंच जनपद सदस्य सब ला, सब चुपचाप रहते हैं, हंसत हंसत चल देते।
जायसवाल है, 3 नंबर 4 नंबर वार्ड में मेरा घर बसा हुआ है। यहाँ एक साल से पानी भरा हुआ है, पानी निकालने का कोई साधन ही नहीं है, कहीं निकासी नहीं हो रहा है। महामारी फैलने की बहुत ही आशंका है। यहाँ पर पानी बहुत गंदा हो चुका है और कई जम, कई जम गया है पानी में। यहाँ मच्छर पनपते रहते हैं, कीड़े हो जाते हैं और यहाँ पर बच्चे बच्चे हैं सब, यहाँ पर बीमारी फैलने की बहुत ही मतलब आशंका है। हमको शासन इस ओर ध्यान देवें और इसको स्थायी नाली बनाने की कृपा करें।
कुमार भारद्वाज है, मैं ग्राम पिरदा का नवनिर्वाचित सरपंच हूँ। मैंने इस समस्या को लेकर तहसीलदार साहब के पास गया था, आवेदन दे चुका हूँ और ये जो समस्या है पिछले तीन चार पंचवर्षीय से चला आते रहा आ रहा है। इसमें क्या हो रहा है कि जो गली से पानी निकल रही है घरों से, है ना, ये इसके निस्तारी का जो पुराना जगह था उसको आप अपना घर बनाकर व्यक्तिगत रूप से रोक दिया जा रहा है उस निस्तारी को। और उसको अब कोई बोल रहा है तो मैं बनाया हूँ उसको देखिए, वो बोल रहा है उसको देखिए, इस वजह से वो निराकरण नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए मैंने तहसीलदार जी से आवेदन किया है, वो आएंगे और उच्च स्तरीय जांच करके उसका निराकरण करवाएंगे।
और वार्ड क्रमांक 4 में मैं रहता और जो पानी है वोकर निकासी नहीं हो पात है। हमन सरपंच मन ला भी बोले, सब जतका अधिकारी जनप्रतिनिधि है, पंच है, सब ला बोले हन तो हव हव कहते हैं, कुछ ध्यान नहीं देते और पूरा गंदगी महामारी फैले के आसार में है। पूरा एकदम वो के पानी निकला थे, सेफ्टी के पानी निकला थे, वो जो टेप नल के पानी हो निकला थे, नहात धोते हर चीज़ के पानी है निकला थे और पूरा गंदगी है यहाँ आत हवय और हम बहुत मुश्किल से काटा थन और पूरा अब वो कहूँ जगह निकासी दे के नहीं होते शासन हा ना ये नहीं करते तो हम सरपंच से भी गुहार लगाएं, सबसे गुहार लगाएं, लेकिन कोई ध्यान नहीं देते। और बहुत ये है 2 फीट पानी भर जाते है मेरा मोर मुहटा के सामने में और कहूँ जगह ला निकासी दे के व्यवस्था भी नहीं हो पाते। ये सब चीज़ हाल चाल है।